हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आप में से बहुत सारे लोग की क्वेरीज आ रहे थे कि सर intraday पे भी वीडियो बनाएं, तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ज़बरदस्त intraday strategy बताने जा रहा हूं, जिसके बेसिस पे आप रियली प्रॉफिट बना सकते हैं और इसका जो एक्यूरेसी रहेगा वो आपका 60 टू 70% करीब रहेगा। और यहाँ पे जो हम intraday strategy फॉर्म किए, इसमें हमने दो इंडिकेटर का इस्तेमाल किया, स्टडीज में जाकर देख सकते हैं। यहाँ पे जो हमने दो इंडिकेटर का इस्तेमाल किया उसका नाम है आपका pivot points और VWAP। यही दो इंडिकेटर के बेसिस पे मैं आपको एक ज़बरदस्त intraday strategy बताने जा रहा हूं। और ऐसा नहीं है कि ये इंडिकेटर आप पहली बार इस्तेमाल कर रहे हैं, लाखों करोड़ों लोग इस इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे होंगे। तो सिर्फ इस इंडिकेटर का इस्तेमाल करके आप प्रॉफिट नहीं बना सकते हैं। तब आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि हम प्रॉफिट बना कैसे सकते हैं, तो उसके लिए आपको कुछ मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा, कुछ यहाँ पे चेंजेस करना पड़ेगा, कुछ कंसिडरेशन करना पड़ेगा, और वही मॉडिफिकेशन और कंसिडरेशन आपको प्रॉफिट बना के देगा। तो यहाँ पे हम क्या मॉडिफिकेशन करेंगे, क्या कंसिडरेशन करेंगे, जिसके जरिए इसके बेसिस पे हम intraday trading कर सकते हैं। यहाँ पे हम बीटीएसटी की भी बात नहीं कर रहे, सिर्फ और सिर्फ intraday trading की बात होगा। तो अगर आप यहाँ पे intraday trading करते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। बस आपको इस स्ट्रेटजी में दो ही पॉइंट ध्यान रखना होता है, पहला और दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट एक और चीज आप रख सकते हैं, R R R, that means to risk reward ratio. और ये कंपलसरी पॉइंट रहता है। जैसे आप कोई भी खाना खाते हो उसके साथ पानी पीना जरूरी होता है, चाहे आप कुछ भी खाओ पानी पीना कंपलसरी रहता है। इसलिए ये स्ट्रेटजी मैं आपको बताऊं या ना बताऊं, तीसरा पॉइंट मैं आपको बताऊं या ना बताऊं, आपको हमेशा से ध्यान रखना, जब भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे हमेशा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो सेटिस्फाई होगा तभी हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। तो तीसरा पॉइंट ऑटोमेटिक है जिसको आप समझ सकते हो। बाकी ये दो पॉइंट स्ट्रेटजी है। अब यहाँ पे देखिए, ये मेरा pivot point का लाइन है, क्या आया, प्राइस नीचे आया और यहाँ से रिवर्सल दिखाया है, यानी रिजेक्शन दिखाया। तो यहाँ पे हमें रिजेक्शन देखने को मिला, रिजेक्शन फ्रॉम द बॉटम. अगर बॉटम से रिजेक्शन देखने को मिला तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो कॉल ऑप्शंस आप यहाँ पे बाई करना प्रेफर करोगे, स्पेशली जो लोग ऑप्शंस बाइंग करते हैं वो। और ये टीसीएस है, ये आपका एफएनओ का स्टॉक्स है, फ्यूचर्स में भी आप ये सारा काम कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए रिजेक्शन दिखाया तो मेरा एंट्री पॉइंट क्या होगा, रेड वाला लाइन है, ये आपका है VWAP का, ठीक है।
अब जैसे ही ये vwap को ब्रेक करके ऊपर निकला और उसके बाद क्या हुआ, एक और पाइवट पॉइंट इसने ब्रेक कर दिया, तो उससे मतलब नहीं है पाइवट पॉइंट ब्रेक हो रहा है नहीं हो रहा। उसके बाद हमें किस पे देखना, सिर्फ vwap पे फोकस करना है। जैसे ही vwap को ब्रेक करके ऊपर गया, यानी यहाँ पे हमें क्लोजिंग इसके ऊपर देखने को मिला। अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा, यानी ये मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। यानी तो जैसे ही इसको ब्रेक किया आप इसी को ही एंट्री पॉइंट ले लीजिए, यही हमारा परफेक्ट एंट्री पॉइंट बन जाएगा। यानी जैसे ही हमारा vwap का लेवल ब्रेक हुआ, इधर भी क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको देखने में समझ देखने में आसानी हो। तो ये मेरा होगा एंट्री पॉइंट, क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हमारा टारगेट स्टॉप लॉस क्या होगा, तो यहाँ पे हम बाई करेंगे इसको, जो लोएस्ट पॉइंट है उसको हम as a stop loss trade करेंगे। अब जैसे ही प्राइस देखिए यहाँ पे एक पाइवट पॉइंट आ गया, जैसे ही प्राइस पाइवट पॉइंट से नीचे गया तो उसके बाद हम क्या करेंगे, स्टॉप लॉस को यहाँ से हटा के यानी यहाँ पे ले आएंगे, यानी जिस प्राइस पे हमने बाई किया वही हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। यानी यहाँ पे हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करेंगे, जैसे जैसे प्राइस नीचे जाता जाएगा हम अपना स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए नीचे ले चलेंगे। और उसके बाद जब ने यहाँ पे एंट्री लिया तो हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, अगला पाइवट पॉइंट जो भी हो वो हमारा टारगेट प्राइस होगा। तो देख सकते हैं ऊपर गया और टारगेट प्राइस को इसने हिट किया, यानी यहाँ पे हमें अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला है। और ये सिर्फ और सिर्फ आपका intraday में हुआ, देख सकते हैं थर्टीएथ मई का ही डेट है 2022, यानी रिसेंटली इसने ऐसा किया है। और सेम डे ये आपको नेक्स्ट पाइवट पॉइंट को हिट करके, यानी लगभग आपका 11 बजे, मतलब आपका दो ढाई घंटे में इसने आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे दिया है। उसके बाद फिर ये जो भी कुछ मूव हुआ वो मेरे काम का नहीं है, बस मेरे काम का है यहाँ पे रिजेक्शन देखने को मिला, vwap को ब्रेक करके ऊपर निकला और फिर इसने अगला पाइवट पॉइंट को हिट किया जो कि हमारा टारगेट होगा। अब यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आप कैसे फाइंड कर सकते हैं, यहाँ पे अगर हम जाएंगे तो ये मेरा टारगेट होगा और ये मेरा स्टॉप लॉस होगा। तो देख सकते हैं स्टॉप लॉस छोटा सा, टारगेट बहुत बड़ा, यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में, यानी यहाँ पे पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट यहाँ पे और तीसरा पॉइंट, यानी तीनों पॉइंट को इसने सेटिस्फाई कर दिया। और इस तरीके से हम इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे रिएक्ट करेंगे। अब उसके बाद और एग्जाम्पल हम देखते हैं, यहाँ पे हम एक और पे आते हैं, आईसीआईसीआई बैंक पे आते हैं। ये भी आपका एफएनओ स्टॉक्स है। यहाँ पे भी देखिए क्या कुछ हुआ, प्राइस आपका ऊपर गया, ऊपर से नीचे आया, यहाँ से यहाँ पे भी रिजेक्शन हमें कहाँ से देखने को मिला, रिजेक्शन फ्रॉम द बॉटम. तो यहाँ पे हमने एक एग्जांपल देख लिया। अब हम यहाँ पे दूसरे स्टॉक्स पे आना चाहेंगे, आईसीआईसीआई बैंक पे आना चाहेंगे और देख सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक का फाइव मिनट का ही चार्ट है। जो भी लोग intraday trading करते हैं मैक्सिमम फाइव मिनट या फिर कुछ लोग फिफ्टीन मिनट का भी टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको आप फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी हमें रिजेक्शन देखने को मिला सबसे पहला, यानी rejection from the top, that means तो यहाँ पे हमें क्या करना, सेल करना। जो लोग ऑप्शंस बाइंग करते हैं यहाँ पे पुट ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे कौन सा स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करना, इस लेवल के आसपास जो भी आपका एट द मनी के आसपास जो भी स्ट्राइक प्राइस होगा वहाँ के आप पुट ऑप्शंस को सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन एंट्री कब लेना, जब VWAP को ब्रेक करेगा। तो दूसरा पॉइंट हमें देखना है कि VWAP ब्रेक होता है या नहीं होता है। अब यहाँ पे देखिए इसने VWAP को ब्रेक किया, ये दोनों कैंडल, यानी ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट, और यहाँ पे हम पुट ऑप्शंस बाई करेंगे या फिर सेल साइड की तरफ जो भी कुछ है फ्यूचर्स में intraday में जहाँ पे भी आप चाहो वहाँ पे एंट्री ले सकते हो, लेकिन एंट्री यहाँ पे सेल साइड की तरफ लेना, ठीक है। एंट्री क्लियर हो गया। स्टॉप लॉस अभी मेरा ये होगा और टारगेट प्राइस क्या होगा, पहला ये हो गया, यानी स्टॉप लॉस देख सकते हैं छोटा सा, टारगेट उससे ज़्यादा बड़ा है, यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमें नेक्स्ट आई से ही एकदम क्लियर कट दिख रहा है, इसलिए यहाँ पे हम लेवल के ऊपर फोकस नहीं कर रहे हैं। उसके बाद देखिए प्राइस आपका नीचे आया और आपका क्या हुआ, अगला दो तीन कैंडल है इस टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया है, और उसके बाद और नीचे आया और प्राइस आपका अगला pivot पॉइंट को भी हिट किया, लेकिन हमें आपको यहीं पे एग्जिट कर लेना, उसके बाद का मूव मेरे कोई काम का मूव नहीं है। जो भी हमारा नेक्स्ट pivot पॉइंट का पॉइंट रहता है वहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके एग्जिट हो जाएंगे, यानी तो स्टॉप लॉस ट्रेल करके चाहो तो आप कंटिन्यू कर सकते हो, अगर आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करने में एक्सपीरियंस है तो इसके बेसिस पे आप ट्रेड कर सकते हो, वहाँ पे आपको कुछ पॉइंट का रिस्क लेना पड़ता है और रिवॉर्ड आपको अच्छा खासा मिलता है। तो इस तरीके से दो जगह हमने देख लिया कि एंट्री कैसे कैसे लेंगे। सबसे पहले आपको रिजेक्शन फाइंड करना है, यहाँ पे हमें रिजेक्शन दिखा है, pivot पॉइंट ब्रेक हुआ है, यहाँ पे हमने एंट्री लिया सेल साइड की तरफ, पुट ऑप्शंस में बाई कर सकते हैं, और फिर आपको प्राइस नीचे आया, टारगेट को हिट किया कुछ मिनटों में ही, फिर हमें सारा कुछ देखने को मिल गया। उसके बाद यहाँ पे भी क्या हो रहा, यहाँ पे भी हमें रिजेक्शन ही देखने को मिल रहा है। यहाँ पे वापस से क्या हो रहा है, रिजेक्शन फ्रॉम बॉटम, बॉटम से रिजेक्शन हो रहा है, मतलब क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे और कॉल ऑप्शंस को भी यहाँ पे हम बाई करेंगे अगर आप ऑप्शंस बाइंग करते हैं तो, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या इंतजार करेंगे, पहला कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, दूसरा हमें चाहिए होगा VWAP से कंफर्मेशन। तो यहाँ पे VWAP काफी ऊपर है, अगला pivot पॉइंट करीब है, तो जैसे यहाँ पे निकला है ये मेरा क्या बन जाएगा, ये मेरा बन जाएगा एंट्री पॉइंट, क्लियर है। उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे ऊपर साइड की तरफ गया है और टारगेट प्राइस क्या होगा, ये होगा मेरा टारगेट प्राइस, यानी ये मेरा टारगेट प्राइस बन जाएगा, स्टॉप लॉस ये बन जाएगा। तो यहाँ पे भी आपको लग रहा है कि नेक्स्ट आई से ही स्टॉप लॉस छोटा सा है, टारगेट प्राइस ज़्यादा, यानी रिस्क रिवॉर्ड से मेरे फेवर है, यानी मेरा यहाँ पे पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट यहाँ पे हुआ और तीसरा पॉइंट ये भी सेटिस्फाई करेगा, तीनों पॉइंट सेटिस्फाई है, यानी इस स्ट्रेटेजी के बेसिस पे हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। और देखिए जैसे यहाँ से निकला उसने फिर ऊपर गया और टारगेट प्राइस को आसानी से हिट किया, और जैसे मेरा टारगेट प्राइस हिट हुआ उसके बाद का मूव मेरे काम का मूव नहीं है। उसके बाद प्राइस आपका और ऊपर गया, लेकिन मेरे काम का मूव यहीं तक है और ये आपको intraday में ही प्रॉफिट दिया, देख सकते हैं सेम डे प्रॉफिट दिया। यहाँ पे आपका रिजेक्शन फ्रॉम द टॉप दिखाया, फिर रिजेक्शन फ्रॉम द बॉटम दिखाया, यानी दोनों बार हमें प्रॉफिट बना के दिया। दो बजे तक मेरा दोनों ट्रेड खत्म हो गया और दोनों ट्रेड आपका intraday में ही खत्म हुआ। तो ये आपका intraday के लिए परफेक्ट स्ट्रेटजी है, लेकिन ये सारा सिचुएशन आपको फाइंड करना पड़ेगा और ये सारा सिचुएशन जहाँ पे मिले, कोई भी स्टॉक से मिले, प्रेफर करना एफ एन ओ स्टॉक्स और स्पेशली निफ्टी फिफ्टी वाले स्टॉक्स में, और थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा स्टॉक्स फाइंड करने के लिए, क्योंकि ये हमारा खुद का स्ट्रेटजी है और इसके बेसिस पे आप कोई भी स्कैनर यूज नहीं कर सकते। स्कैनर पे स्टॉक्स इस तरह से हमें मिलता हुआ नहीं दिखेगा, इसलिए आपको मैनुअल ही करना पड़ेगा और थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा अगर आप मार्केट से प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो। तो इस तरह का यहाँ पे आपने एग्जांपल देख लिया। अब मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल भी दिखाता हूँ ऐसा जहाँ पे ये स्ट्रेटजी थोड़ा सा फेल होता हुआ दिखता है या फिर जहाँ पे ये स्ट्रेटजी थोड़ा सा आपको कंफ्यूज करेगा, ट्रैप करने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे हम वापस से टीसीएस के चार्ट पे आ गए, देख सकते हैं टीसीएस का फाइव मिनट का ही चार्ट है और यहाँ पे जो हम डिस्कस करेंगे वो ट्वेंटी सेवन्थ मई के ऊपर डिस्कस करने जा रहे हैं, ट्वेंटी सेवन्थ मई टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। अब यहाँ पे क्या सिचुएशन बना, यहाँ पे अगर आप देखो तो हमें रिएक्शन देखने को मिला फ्रॉम टॉप, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन सा है और इसको आपको समझना, अगर इस तरह का सिचुएशन आगे भी जनरेट होता है तो आप इससे कैसे बचोगे या फिर यहाँ पे आपको क्या करना, ये चीज़ समझ में आना बहुत ज़रूरी है। जहाँ पे सटीक होता है तो वहाँ पे आपको ईजी प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन ऐसा सिचुएशन बहुत बार आएगा और इसके बेसिस पे सही रिएक्शन आपको नहीं पता होगा तो आप जो भी प्रॉफिट कमाएंगे उसको नुकसान कर बैठेंगे। तो यहाँ पे देखिए रिजेक्शन कहाँ से देखने को मिला, रिजेक्शन फ्रॉम द टॉप यहाँ पे हमें क्लियर कट देखने को मिला है। उसके बाद आपका प्राइस नीचे साइड की तरफ गिरा और इसने vwap को ब्रेक करके नीचे आया और जैसे इसने vwap को ब्रेक किया ये क्या बन जाएगा, ये हमारा यहाँ पे एंट्री पॉइंट बनेगा और इसके बेसिस पे क्या करेंगे हम, सेल साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और उसके बाद आइदर यहाँ पे हम पुट ऑप्शंस भी बाई कर सकते हैं। अब पुट ऑप्शन इस लेवल के आसपास जो भी स्ट्राइक प्राइस दिखेगा उसका पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हैं, नहीं तो आपको इन द मनी में जाना है तो इस पार्टिकुलर लेवल के आसपास जो भी स्ट्राइक प्राइस होगा उसका पुट ऑप्शंस बाई कर सकते हैं। एट द मनी या इन द मनी जो भी है, पहले भी जो भी बताया वहाँ पे भी आप दो काम कर सकते हैं, जहाँ पे vwap के बेसिस ब्रेकआउट दिया उस लेवल कर सकते हैं, नहीं तो इन द मनी में आप ऊपर जहाँ पे pivot पॉइंट है वहाँ पे आप कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। अब उसके बाद मैंने टारगेट के लिए क्या बोला था, अगला pivot पॉइंट का लाइन जहाँ पे भी रहे वो हमारा टारगेट प्राइस बनेगा। तो इसके जस्ट बाद यानी इतने छोटे लेवल के बाद ही मेरा अगला pivot पॉइंट का लाइन आ रहा, मतलब यहाँ पे हमें थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा और अगर आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत समझ में आएगा तो बच सकते हैं, नहीं तो अगर आप यहाँ पे ट्रेड लेंगे तो इसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं, अगले टारगेट प्राइस आप इसके लिए जा सकते हैं। तो ये मेरा टारगेट होगा और ये मेरा एसएल होगा। तो एसएल टारगेट यहाँ पे भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवर में लग रहा है क्योंकि एसएल यहाँ पे छोटा लग रहा है और टारगेट ज़्यादा बड़ा लग रहा है।
अब क्या हुआ, जैसे ही प्राइस pivot पॉइंट को ब्रेक करके नीचे आया, मैंने क्या बोला कि आपको स्टॉप लॉस कहाँ पे यूज करना है, pivot पॉइंट के लेवल के करीब आपको स्टॉप लॉस लगा लेना। और उसके बाद जैसे जैसे प्राइस नीचे जाएगा आप चाहो तो ट्रेल भी कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पे भी आप रख सकते हो। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे इसने टारगेट को हिट नहीं किया और यहीं से इसने रिवर्सल दिखाना स्टार्ट कर दिया। और जैसे ही यहाँ पे हमें ग्रीन कैंडल में स्ट्रेंथ दिखा था तो इसके बेसिस पे हम चाहे तो एग्जिट भी कर सकते हैं या फिर नहीं भी एग्जिट करो तो क्या है, हमारा सेलिंग प्राइस ऊपर है और स्टॉप लॉस नीचे, मतलब यहाँ पे अब मुझे नुकसान नहीं हो सकता, हम यहाँ पे कॉस्ट टू कॉस्ट से निकलेंगे तो यहाँ पे हम रिस्क के लिए जा सकते हैं। अल्टीमेटली ऊपर आया और यहाँ पे इसने स्टॉप लॉस को हिट कर दिया। अगर यहाँ पे बाई चांस नहीं भी हिट किया होगा तो यहाँ पे आसानी से हिट हो गया होगा, यानी यहाँ पे हम कॉस्ट टू कॉस्ट ही निकलेंगे, यानी जो भी मेरा ब्रोकरेज कॉस्ट होगा वो भी यहाँ पे मुझे निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मुझे एटलीस्ट एक से दो पॉइंट का बेनिफिट यहाँ पे मिलता हुआ दिख जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करना, आप जब भी सेल साइड की तरफ जा रहे हैं और प्राइस अगर आपका नीचे आ रहा, ठीक है, थोड़ा बहुत भी नीचे आया तो क्या कीजिए, जो आपका स्टॉप लॉस है उसको ट्रेल करके नीचे ले आए और जो भी बाइंग प्राइस है उसके आसपास लाने की कोशिश कीजिए स्टॉप लॉस। अगर आप इस तरह से प्रॉफिट में आते हैं तो उसके बाद रिवर्सल दिखाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यहाँ पे हम ज़्यादा नुकसान में नहीं रहेंगे या फिर आइदर हम कॉस्ट टू कॉस्ट में रहेंगे या थोड़ा बहुत प्रॉफिट में ही रहेंगे। तो इसलिए यहाँ पे आपको एक चीज़ यूज करना होगा, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान नहीं देंगे और यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज नहीं करेंगे तो आपको यहाँ पे लॉस उठाना पड़ेगा, इसलिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इस तरह का एग्जांपल आपको और आगे भी देखने को मिल सकता है, इसी तरीके से आप यहाँ पे बच सकते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करके। सो उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हम जब भी इस तरह के वीडियो बनाएं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को मिस ना करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।